Age limit का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Age limit का मतलब होता है आयु सीमा या उम्र की बाध्यता, यानी कि किसी भी काम को करने के लिए एक उम्र अगर निर्धारित की जाती है तो उसको एक Age limit कहते हैं। Age limit अपर भी हो सकती है और लोअर भी हो सकती है, यानी कि मिनिमम एज, यानी कि जैसे हम ये कहें कि अगर आपको ड्राइविंग लाइसेंस बनाना है तो उसके लिए Age limit जो है वो 18 साल है, यानी कि कम से कम आप 18 साल के होने चाहिए। इसी तरीके से अगर आप कोई चुनाव लड़ना चाहते हैं तो उसके लिए अलग अलग Age limit होती है, किसी चुनाव के लिए 25 हो सकता है, किसी के लिए 35 हो सकता है। इसी तरीके से ये हो गई आपकी लोअर Age limit या मिनिमम Age limit. और अपर Age limit का मतलब है, जैसे मान लीजिए कोई कंपनी किसी एम्प्लॉय को हायर करना चाहती है और वो कहती है मैक्सिमम Age limit जो है वो 35 साल है, यानी कि 35 साल से कम आयु के व्यक्ति को ही वो उस नौकरी पर रखेंगे। तो इस तरीके से Age limit का मतलब होता है कि एज की लिमिट, यानी कि किसी भी चीज़ को करने के लिए या किसी नौकरी को पाने के लिए जो आयु सीमा होती है, उम्र की जो सीमा होती है, उसको Age limit कहा जाता है। इसके बारे में और अधिक पढ़ना चाहते हैं और कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस से इसको समझना चाहते हैं तो आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।